Good evening students, how are you? WhatsApp class में आपका स्वागत है। हम अपनी सामाजिक शिक्षा का लेसन रीड करेंगे। हमारा लेसन है धार्मिक उत्सव। इससे पहले हमने ये लेसन आधा रीड किया था, आज हम आधा और रीड करेंगे, ठीक है। तो अभी तक हमने पढ़ा है होली, दिवाली और रक्षाबंधन, और इसके आगे हम आगे के धार्मिक उत्सव के विषय में पढ़ेंगे। सभी स्टूडेंट्स ध्यान देंगे और इसे समझेंगे। ये देखिए, अब हम आगे का लेसन रीड करते हैं, गुरपुरब। ठीक है, ये भी हमारा एक धार्मिक उत्सव है, तो ध्यान से देखेंगे गुरपुरब कैसे मनाया जाता है। यह सिखों का त्यौहार है, ठीक है। यह कार्तिक पूर्णिमा को मनाया जाता है। गुरपुरब सिखों के दसवें गुरु के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। गुरुद्वारा को रोशनी से सजाया जाता है। लोग गुरुद्वारों में प्रार्थना करते हैं और यहाँ पर लंगर का आयोजन भी किया जाता है और बहुत बड़ी संख्या में सभी सिख धर्म के लोग इकट्ठे होते हैं और इस त्यौहार को मनाते हैं। अब हम देखेंगे क्रिसमस। आगे कौन सा है? क्रिसमस। तो क्रिसमस बहुत से बच्चे जानते होंगे और बहुत हमें इंतजार रहता है क्योंकि क्रिसमस पे कौन आता है? सांता क्लॉज। तो हम इसके विषय में पढ़ेंगे। क्रिसमस ईसाइयों का त्यौहार है। किसका त्यौहार है? ईसाइयों का त्यौहार है। यह 25 दिसंबर को मनाया जाता है। अब 25 दिसंबर आने वाला है ना, तो कौन सा त्यौहार आएगा? क्रिसमस। तो ईसा मसीह का जन्म इसी दिन हुआ था। किसका जन्म हुआ था? ईसा मसीह का। लोग अपने घरों को तथा क्रिसमस के पेड़ को सजाते हैं। क्या करते हैं? अपने घरों को सजाते हैं और क्रिसमस ट्री होता है एक, उसको खूब अच्छे से सजाते हैं। लोग नए कपड़े पहनते हैं। गिरजाघर में विशेष प्रार्थना का आयोजन किया जाता है। किसका आयोजन किया जाता है? विशेष प्रार्थना का। ये एक दूसरे को केक खिलाते हैं। कौन? क्रिश्चियन लोग, यानी ईसाई लोग, और उपहार बांटते हैं। सांता क्लॉज बच्चों के लिए उपहार लेकर आता है। कौन आता है 25 दिसंबर को? सांता क्लॉज। तो ये था हमारा क्रिसमस का त्यौहार। आगे देखिए स्टूडेंट, अब पढ़ेंगे हम ईद। तो ईद मुसलमानों का त्यौहार है। यह रमज़ान के 30 दिनों के बाद आता है। यह रमज़ान व्रत का महीना होता है। ईद के दिन मस्जिदों में विशेष प्रार्थना की जाती है। वे एक दूसरे के गले मिलकर ईद मुबारक कहते हैं। लोग गरीबों में धन, कपड़े और मिठाइयाँ बांटते हैं। इस दिन एक विशेष पकवान सेवैयाँ बनाई जाती है। तो ये ईद यानी मुसलमानों का त्यौहार है। इस दिन ये लोग आपस में एक दूसरे के गले मिलते हैं।
आगे है ओणम। ओणम केरल में मनाया जाता है। इस दिन लोग नए वस्त्र पहनते हैं और एक विशेष पूजा का आयोजन किया जाता है। नावों की दौड़ प्रतियोगिता का त्यौहार का मुख्य आकर्षण होता है। विभिन्न स्थानों पर लोग इन नावों की दौड़ को देखने आते हैं। वे इसे बहुत अधिक पसंद करते हैं। तो ये क्या थे हमारे धार्मिक उत्सव। ठीक है, हमारे धार्मिक उत्सव हमने अलग अलग पढ़े और इनको देखा कि किस प्रकार से मनाया जाता है। ठीक, तो अभी सभी स्टूडेंट को समझ में आया होगा। इसका बुक वर्क मैं आपको बाद में सेंड कर दूंगी। आपने क्या करना है, इस लेसन को अच्छे से दो तीन बार रीड करना है। Thank you students, have a nice day.